दोस्तों देश के कई हिस्सों में मौसम बेहद ही सुहाना है और इस सुहाने मौसम में और चार चांद लगाने के लिए कमाल की tech news लेके आ गए हैं। लास्ट तक देखिए वीडियो। मैं हूं अशफाक और आप देखना शुरू कर चुके हैं technical charger. तो शुरुआत कर लेते हैं आज के एपिसोड की। ढेर सारी नई लॉन्च आज भी आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे Vivo S10 series के बारे में। चाइना में लॉन्च हो गया है S10 और S10 Pro दोनों smartphone. 90 hertz AMOLED display panel दिया गया है, डुअल सेल्फी कैमरा है, रेंडर जो अभी हमने एक हफ्ते से देख रहे थे सेम डिजाइन बिल्कुल वैसी ही फोन की दी गई है। 32,000 रुपए से रेंज की हो रही है शुरुआत, जो कि 36,000 रुपए तक टॉप वेरिएंट की जाती है। अब इंडिया में कब तक लॉन्च होगा दोस्तों, इंतजार करते हैं। सैमसंग दोस्तों एक नए ही ट्रेंड पे चल पड़ा है। पुराने फोन्स का जो पॉपुलर फोन है उनको अपग्रेड करके नए नाम से लॉन्च किया जा रहा है। फिलहाल 21 जुलाई को होने जा रहा है M series का M21 2021 version launch, जिसमें कि अपग्रेडेड कैमरा मिलेगा, जैसे कि अभी तक जानकारी मिल पा रही है। फिलहाल amazon की प्राइम डे sale में इसकी sale भी स्टार्ट हो सकती है, जो कि 26-27 जुलाई को होगी। फिलहाल 21 जुलाई को लॉन्च हो जाएगा फोन। देखते हैं दोस्तों कि इसमें क्या क्या चेंजेस कंपनी पुराने वाले जो ओरिजिनल वर्जन है उसके मुकाबले में करती है। अगली लॉन्च है 23 जुलाई को इंडिया में रिजर्व Poco F3 GT होने जा रहा है लॉन्च, जिसमें कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट डिस्प्ले है। मीडियाटेक डायमेंसिटी 1200 चिपसेट के साथ फोन लॉन्च होगा, जो कि पहला फोन होगा इंडिया में इस चिपसेट के साथ। अब आपको बता दूं कि इसमें डुअल डॉल्बी एटमॉस स्पीकर दिए जा रहे हैं। साथ में कमाल की चीज यह है कि एल्यूमिनियम एलॉय फ्रेम है, यानी कि फोन काफी ड्यूरेबल होगा, काफी स्ट्रांग भी होने वाला है। बस दोस्तों 23 जुलाई का इंतजार करते हैं। प्राइस भी इसके अभी तक रिवील हो चुके हैं। पहले कहा गया था कि तकरीबन 35,000 रुपए के आसपास इसकी प्राइस रह सकती है, लेकिन ताजा जानकारी दोस्तों आ रही है कि 30,000 से इसकी रेंज शुरू हो सकती है। हाँ, टॉप वेरिएंट की 35-34 हजार के आसपास तक जा सकती है प्राइस। अब देखते हैं दोस्तों लॉन्च के टाइम पर क्या निकल के आता है। स्मार्टफोन मार्केट में चाइनीज कंपनियों का दबदबा कितना बढ़ता जा रहा है, हर रिपोर्ट इसी तरफ इशारा करती है। फिलहाल ताजा जानकारी पिछले क्वार्टर की आ रही है, जिसमें कि xiaomi ने Apple को पछाड़ दिया है। Apple खिसक के तीसरे पायदान पर पहुंच गया है। xiaomi ने 83% की ग्रोथ हासिल की है और पहले पायदान पर सैमसंग अभी काबिज है, लेकिन बहुत ज्यादा गैप दोनों कंपनियों में नहीं है। चौथी पांचवी कंपनियां वीवो और ओप्पो हैं। यानी कि दोस्तों ओवरऑल मार्केट की बात करें तो टॉप 5 प्लेयर्स में तीन तीन कंपनियां चाइनीज ब्रांड्स हैं। ये ग्लोबली दोस्तों डेटा है और इंडिया का भी हाल आपको पता ही है। जैसे जैसे मार्केट में नए नए स्मार्टफोन आ रहे हैं तो नए नए चिपसेट्स की भी जरूरत पड़ती है। कंपनी लगातार कोशिश कर रही है कि नए से नए इंप्रूव चिपसेट बनाए जा सके। मीडियाटेक ने दो नए चिपसेट अनाउंस कर दिए हैं, G88 और G96। इन दोनों चिपसेट के बारे में कंपनी का कहना है कि मोबाइल फोटोग्राफी को ध्यान में रखते हुए कंपनी ने यह चिपसेट पर काम किया है, जो कि आने वाले स्मार्टफोन्स की फोटोग्राफी को इंप्रूव कर देंगे। इन दोनों चिपसेट में कंपनी ने अपना हाइपर इंजन यूज किया है, जिससे कि परफॉर्मेंस वगैरह काफी आपको एनहेंस मिलने वाली है। चाइनीज स्मार्टफोन कंपनियों में से अगर आपसे कहा जाए बेस्ट कंपनी चुन लीजिए तो शायद आप Huawei को ही चुनेंगे, क्योंकि इसके स्मार्टफोन काफी अच्छे होते हैं। लेकिन जब से यूएस बैन लगा कंपनी के ऊपर मुसीबतों का पहाड़ टूट गया, लेकिन फिर भी कंपनी ने अपने आप को स्टेबल रखने के लिए बहुत जुस्तजू की, बहुत सारे सॉफ्टवेयर पर बहुत सारी चीजों पर काम किया, जिसमें से एक है HMS Huawei mobile service और इसका 6th version जो कि काफी अपग्रेडेड है दोस्तों, कंपनी ने ग्लोबली लॉन्च कर दिया है, रिलीज कर दिया है। धीरे धीरे आपके स्मार्टफोन्स पर यह मिलना शुरू हो जाएगा, जिसमें कि आपको पहले के मुकाबले काफी ज्यादा इंप्रूव्ड दोस्तों सर्विसेज देखने को मिलेंगी। इंडियन स्मार्टफोन ब्रांड लावा ने इसी साल की शुरुआत में Z series में 3 स्मार्टफोन Z2, Z4, Z6 और माई Z triple camera वाला फोन लॉन्च किया था, जिसमें कि एंड्रॉइड 10 बॉक्स के अंदर दिया गया था। फिलहाल अब कंपनी इन पर एंड्रॉइड 11 का अपडेट देने जा रही है। अगले महीने से इसकी शुरुआत हो जाएगी। धीरे धीरे आप अपने अपडेट के अकॉर्डिंग उसे इंस्टॉल करके यूज कर सकेंगे। और लास्ट में आपके काम की खबर भी आपको बता देते हैं। Amazon करने जा रहा है प्राइम डे sale 26-27 जुलाई को, जिसमें कि ढेर सारे स्मार्टफोन्स, दूसरे लैपटॉप्स और एक्सेसरीज पर आपको कमाल के ऑफर मिल सकते हैं, जिसमें कि iPhone 11, OnePlus 9, OnePlus Nord CE 5G और सैमसंग M series के ढेर सारे स्मार्टफोन शामिल हैं। 11,000 रुपए की तक छूट मिल सकती है लैपटॉप पर और 75% तक की छूट मिल सकती है आपको स्मार्ट स्पीकर्स पर। तो आप चाहें तो डील को चेकआउट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों फिलहाल वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके जल्दी से बता दीजिए। वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे और वीडियो के साथ, तब तक रखिए अपना ख्याल, जुड़िए चैनल के साथ। हिंदुस्तान जिंदाबाद।